Hello friends, welcome back to literature with NEHA. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं फेमस पोयम Redemption को। ये पोयम लिखी है George Herbert ने, जो कि एक फेमस मेटाफिजिकल पोइट थे। अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं हम अपनी आज की पोयम। तो Redemption का मतलब होता है मुक्ति पाना। इस पोयम में पोइट अपनी सिंफुल लाइफ से मुक्ति पाना चाहता है, इसलिए पोइट ने ऐसा टाइटल रखा है। पोएम शुरू करने से पहले एक ज़रूरी बात मैं आपको बता दूँ कि ये एक मेटाफिजिकल पोएम है और मेटाफिजिकल पोइट्रीज़ की सबसे खास बात यही होती है कि ऐसी पोएम्स में वर्ड टू वर्ड मीनिंग कुछ और होता है और जो पोइट कहना चाहता है, जो पोएम का रियल मीनिंग होता है, वो कुछ और ही निकल कर आता है। तो ध्यान से सुनिएगा, पोएम अपने आप समझ में आ जाएगी। फर्स्ट लाइन है, having been tenant long to a rich lord not thriving. यहाँ पर लॉर्ड का मतलब है लैंडलॉर्ड, मतलब ज़मींदार जो फसल लगाने के लिए किराए पर लोगों को ज़मीन देता है, और टिनेंट का मतलब है किराएदार। यहाँ पर पोइट अपने आप को एक लैंडलॉर्ड का किराएदार बता रहा है। पोइट कहता है कि बहुत लंबे समय से एक अमीर लैंडलॉर्ड का किराएदार होते हुए मैंने उसे कुछ भी प्रॉफिट नहीं दिया। थ्रीविंग का मतलब है प्रॉफिट न देना। I resolved to be bold, इसका मतलब है कि मैंने बहुत सोचा, विचार किया, हिम्मत जुटाई, किस लिए वो हमें आगे पता चलेगा। And make a suit unto him to afford a small rented lease and cancel the old. यहाँ पर स्यूट का मतलब है इच्छा। पोइट अपनी एक इच्छा अपने लैंडलॉर्ड को जाहिर करना चाहता है, बताना चाहता है, इसलिए उसने हिम्मत की, विचार किया और साहस जुटाया। वो अपने लैंडलॉर्ड से कहना चाहता है कि वो कि वो उसे एक नई छोटी सी ज़मीन किराए पर दें और जो पुराना कॉन्ट्रैक्ट है उसे वो कैंसिल कर दें। मतलब पोइट पुरानी वाली ज़मीन से अपने लैंडलॉर्ड को कुछ भी प्रॉफिट नहीं दे पाया, इसलिए वो अपने लैंडलॉर्ड से नई छोटी सी ज़मीन लेकर के उस पर मेहनत करके अपने लैंडलॉर्ड को कुछ प्रॉफिट देना चाहता है। तो ये था इन लाइंस का वर्ड टू वर्ड मीनिंग। अब जैसा कि मैंने पोएम शुरू करने से पहले बताया कि ये एक मेटाफिजिकल पोएम्स है, तो इनका रियल मीनिंग कुछ और है। तो यहाँ पर लॉर्ड का मतलब है गॉड। पोइट अपने आप को गॉड का किराएदार बताता है। पोइट कहता है कि बहुत लंबे समय से गॉड का किराएदार होते हुए मैंने उन्हें कुछ भी प्रॉफिट नहीं दिया। मतलब गॉड ने ये जो मुझे लाइफ दी है, इसमें मैंने बहुत ज़्यादा पाप किए हैं और मैं उन्हें कुछ भी प्रॉफिट नहीं दे पाया। इसलिए पोइट बहुत साहस करता है, हिम्मत जुटाता है, क्योंकि उसे गॉड को एक इच्छा बतानी है। वो इच्छा है कि वो गॉड से एक नई छोटी सी लाइफ चाहता है, जिसमें वो अच्छे काम करके गॉड को कुछ प्रॉफिट दे सके और पुरानी वाली लाइफ वो चाहता है कि गॉड उसे वापस ले ले, मतलब पोइट की प्रेजेंट लाइफ। अब पोइट को गॉड को अपनी इच्छा बतानी है तो उसे गॉड के पास जाना पड़ेगा और गॉड कहाँ रहते हैं? हेवन में। तो पोइट हेवन में जाता है। In heaven at his manor I him sought. Poet कहता है कि मैं हेवन में गया गॉड के घर में उन्हें तलाश करने के लिए। सॉट का मतलब होता है तलाश करना। They told me there that he was lately gone about some land which he had dearly bought long since on earth to take possession. लेकिन पोइट को गॉड हेवन में नहीं मिलते हैं। वहाँ उसे बताया जाता है कि गॉड तो बहुत पहले ही यहाँ से जा चुके हैं अर्थ पर। उनकी कुछ लैंड है जिसे उन्होंने बहुत प्यार से खरीदा था बहुत पहले अर्थ पर, और अब वो उसे संभालने के लिए गए हैं। यहाँ पर लैंड का मतलब है लाइफ, मतलब गॉड ने पोइट के जैसे और भी लोगों को अर्थ पर लाइफ दी है और अब वो उन लाइफ्स को संभालने के लिए गए हैं। आई स्ट्रीट रिटर्न्ड. पोइट कहता है कि जब मुझे गॉड हेवन में नहीं मिले तो मैं भी वापस अर्थ पर आ गया। अब इतनी बड़ी अर्थ पर पोइट गॉड को कैसे ढूंढ सकता था, इसलिए उसने थोड़ा दिमाग लगाया कि गॉड एक ग्रेट बर्थ है तो वो किसी ग्रेट रिच क्लासिक प्लेस पर ही मिलेंगे। And knowing his great birth sought him accordingly in great resorts, in cities, theatres, gardens, parks and courts. Poet कहता है कि ये जानते हुए कि गॉड एक ग्रेट बर्थ है तो मैंने उन्हें ग्रेट और क्लासिक प्लेसेस पर ही सर्च किया, जैसे कि resorts, cities, theatres, gardens, parks और कोर्ट्स। लेकिन पोइट को इनमें से किसी भी जगह पर गॉड नहीं मिले। At length I heard a ragged noise and mirth of thieves and murderers, there I him espied. Poet कहता है कि थोड़ी दूर से मुझे एक आवाज़ सुनाई दी, वो एक बहुत ही अजीब आवाज़ थी जो कि जो कि चोरों और मर्डरर्स के बीच से सुनाई दे रही थी। मिर्थ का मतलब है बीच से। जब मैं वहाँ गया तो मुझे वहाँ पर गॉड मिले। एस्पाइड का मतलब है खोजना या मिलना।
Who straight your suit is granted said and died. Poet कहता है कि गॉड मुझे देखते ही कहते हैं कि तुम्हारी इच्छा मान ली गई है और ऐसा कह कर के वो मर जाते हैं। तो ये थी हमारी आज की पोएम Redemption है। आई होप आपको ये पोएम समझ में आ गई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करें। कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट ज़रूर दें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू.